नमस्कार दोस्तों, ओनली IAS चैनल पे आप सबका स्वागत है। हमारे इम्पॉर्टेंट प्लेसेस इन न्यूज़ में आज हम पार्ट टू डिस्कस कर रहे हैं। अगर आपने पहला वाला वीडियो नहीं देखा है तो एक बार उसको देख लो, थोड़ा सा आपको क्विकली आइडिया हो जाएगा, क्योंकि यूपीएससी प्रीलिम्स में कम से कम तीन चार क्वेश्चंस मैपिंग के आते हैं और ये क्वेश्चंस बहुत इजी होते हैं। ऐसा नहीं है कि बहुत ही अजीब सी आपको लोकेशन पूछी है क्या। हमको यूपीएससी की तरह स्मार्ट होके स्मार्ट तरीके से मैपिंग को करना है, तो हम वही करने जा रहे हैं यहाँ पे। पहला पार्ट नहीं देखा है तो फटाफट से उसको देख लो, वापस आ जाओ। और फिर इसमें हम majorly important tiger reserves of India के बारे में बात करेंगे। सबसे ज़्यादा दिक्कत हमको कहाँ होती है? सदर्न या फिर नॉर्थ ईस्टर्न एरिया के जो टाइगर रिजर्व्स होते हैं हम भूल जाते हैं उनको, राइट। तो इस इस वीडियो में कोशिश करेंगे कि आप इसके बाद उसको ना भूलो। So let's just quickly start.
आगे बढ़े उससे पहले एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन आपके लिए। प्रारंभ 2022 का बैच हम स्टार्ट कर चुके हैं। देखो, यूपीएससी की जो प्रिपरेशन होती है वो कभी सीधी स्टैंडर्ड बुक से नहीं होती है। जंप स्टार्ट मत करना, हमें बेसिक से स्टार्ट करना होता है। तो इसी में आपकी हेल्प करने के लिए हम एनसीईआरटी से स्टार्ट करेंगे इस प्रारंभ को, ताकि आपका जो बेसिक बिल्डिंग ब्लॉक है वो एकदम सॉलिड हो जाए। तो एनसीईआरटी दो महीने स्टार्टिंग में आप जम के एनसीईआरटी के कॉन्सेप्ट समझो। उसके बाद अच्छा, इस एनसीईआरटी में आपको वीडियोस भी मिलेंगे और एनसीईआरटी में टेस्ट भी मिलेगा, ताकि हम ये समझें कि आप कितना अच्छे से पढ़ रहे हो। इसके बाद जंप स्टार्ट करेंगे हम मेंस की प्रिपरेशन पे, थोड़ा सा स्टैंडर्ड बुक्स की तरफ चलेंगे। इस मेंस की प्रिपरेशन के अंदर बहुत ही ग्रेजुअली और बहुत ही हम एक एक सब्जेक्ट को उसको सब कैटेगराइज करते हुए, प्लस Previous year के अगर क्वेश्चन पेपर्स उसमें रेलेवेंट होंगे तो इन सब के साथ में, प्लस टेस्ट सीरीज के साथ में, इन सब के साथ में हम आगे बढ़ेंगे और आपका पूरा का पूरा सिलेबस वन बाय वन इसमें कवर करवाया जाएगा। सी सेट की क्लासेस भी लगेंगी संडे टू संडे, क्योंकि सी सेट दिन ब दिन हर साल दर साल ये टफ से टफ होता जा रहा है। इसके साथ में आपको आंसर का पूरा फीडबैक मिलेगा कि आपने किस तरीके से आंसर लिखा है, कैसे उसमें आपको इम्प्रूव करना है। जैसे जैसे आगे बढ़ते जाएंगे कोर्स में, जब बजट आएगा तो बजट, इकोनॉमिक सर्वे, बीच में अगर कोई इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट आए तो, और साथ में करंट, इन सारी क्लासेस के साथ में हम अपने कोर्स को फिनिश करेंगे। लेकिन आपके साथ हमारा रिश्ता टूटेगा नहीं। यहाँ पे हम प्रीलिम्स में प्रीलिम्स की टेस्ट सीरीज चलाएंगे जिसमें आप पूरी तरीके से पार्टिसिपेट करेंगे। मेंस के टाइम पे मेंस की टेस्ट सीरीज चलाई जाएगी जिसमें पूरे फीडबैक मैकेनिज्म के साथ में आपके आंसर राइटिंग को इम्प्रूव करा जाएगा। इसके साथ में जैसे ही, और हमें पूरी उम्मीद है कि आप सब लोग मॉक देंगे, तो उसमें मॉक ऑलरेडी अभी ऑलरेडी जो बच्चे ट्वेंटी वन के लिए दे रहे हैं 2020 के लिए दे रहे हैं, उन सब के लिए ऑलरेडी मॉक की तैयारी हो चुकी है, आप इनरोल कर सकते हैं इसमें। और जो अगर बेसिक टू स्टैंडर्ड की तरफ मूव करता हुआ प्रारंभ 2022 हमारा एक ऐसा इनिशिएटिव है जिसमें आपकी जो बेसिक बिल्डिंग से तैयार होते हुए जितनी सॉलिड प्रिपरेशन आपको करनी चाहिए वो सारी आपकी वन बाय वन हो जाएगी। और यूपीएससी प्रिपरेशन हमेशा स्टेप बाय स्टेप होता है, it's a marathon, it's never in sprint. अब चलते हैं हमारे मैपिंग की तरफ।
पहला है हमारा need which is northern European enclosure dam. अच्छा, ये टाइगर रिजर्व्स नहीं है, ओके, अभी थोड़ी देर में स्टार्ट करेंगे। ये कुछ पहले इंपॉर्टेंट लोकेशन हैं, just have a quick look. तो ये एक डैम बनने के लिए जा रहा है, नदर्न यूरोपियन एनक्लोजर डैम। बहुत ही बड़ा कंस्ट्रक्शन होगा ये, जो पूरे नॉर्थ सी के चारों तरफ होगा। इसका कंस्ट्रक्शन का जो कारण है वो ये है कि जो सी लेवल राइज हो रहा है उसके एफर्ट्स को मिटिगेट कर, उसको मिटिगेट करने के लिए ये एक इतना बड़ा कंस्ट्रक्शन यहाँ पे चलाया जा रहा है। इसमें दो डैम बनेंगे, इसको एक मत समझना, ये दो डैम है। दो डैम जो है, पहला क्या करेगा, पहला छह सौ सैंतीस किलोमीटर का है और ये लगभग नदर्न स्कॉटलैंड से वेस्टर्न नॉर्वे को कनेक्ट करेगा। ये रहा नदर्न स्कॉटलैंड से नॉर्थ वे, नॉर्वे को कनेक्ट करेगा पहला डैम। और दूसरा डैम होगा हमारा लगभग चार सौ छिहत्तर किलोमीटर का, और ये जो एक सौ इकसठ किलोमीटर का, सॉरी एक सौ इकसठ किलोमीटर का, जो लगभग फ्रांस और साउथ वेस्टर्न इंग्लैंड को कनेक्ट करेगा। ये रहा फ्रांस टू साउथ इंग्लैंड को ये कनेक्ट करेगा। तो ये दो डैम है हमारे इम्पॉर्टेंट से, जिनका नाम है नदर्न यूरोपियन इंक्लोजर डैम। बस याद रख लेना कि किस किस को कनेक्ट कर रहा है, बाकी इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। इंपॉर्टेंट है कि ये जहाँ पे बन रहा है वो लोकेशन इंपॉर्टेंट है। तो उस लोकेशन में सबसे पहले हम क्या देखेंगे, नॉर्थ सी कहाँ पे है। ये रही लोकेशन नॉर्थ सी की। ये हमारी स्कैंडिनेवियन कंट्रीज़ और ये हमारा मेनलैंड यूरोप और ये हमारा ये जो यूके है, इन तीनों के बीच में है नदर्न नॉर्थ सी, ऊपर है नॉर्वेजियन सी यहाँ पे, और यहाँ पे अटलांटिक ओशियन है। नॉर्थ सी इंग्लिश चैनल से मिलता है स्ट्रेट ऑफ डोवर के through. Strait of Dover important है, दोनों देख लो, स्ट्रेट ऑफ डोवर फ्रांस और यूके के, यूके को कनेक्ट करती है, वैसे नॉर्थ सी और इंग्लिश चैनल को कनेक्ट करती है, राइट। लोकेशन ध्यान हो गई। अच्छा, इसके चारों तरफ कौन कौन सी कंट्रीज़ हैं वो भी देख लो। यूके हो गया, नॉर्वे हो गया, स्वीडन हो गया, डेनमार्क हो गया, जर्मनी हो गया, नीदरलैंड्स, बेल्जियम, फ्रांस। फ्रांस को नहीं मानेंगे क्योंकि फ्रांस लगभग हाँ मान सकते हैं, फ्रांस भी है। तो ये हो गई हमारी France, Belgium, Netherlands, Germany, Denmark, Sweden, Norway and UK. तो ये हमारी नॉर्थ सी को चारों तरफ से घेरे हुए वाली कंट्रीज़ हैं, राइट। तो इसके अलावा देखो यहाँ पे यूरोप के जो सीज़ है ना, यूरोप में काफ़ी सारे सी हैं, तो इन सी की लोकेशन बहुत इंपॉर्टेंट बनती है। ये ज़ीरो डिग्री लाइन है हमारी, prime meridian line. Prime meridian line कहाँ कहाँ से निकल रही है? ये नॉर्वेजियन सी से निकल रही है, ये नॉर्थ सी से निकल रही है, ये यहाँ पे हमारी इंग्लिश चैनल है वहाँ से निकल रहा है, उसके बाद में ये मेडिटरेनियन सी से निकल रही है। आप देख रहे हो इनका नाम इम्पोर्टेंट है, तो ये इनको कम से कम ध्यान रखना कि ज़ीरो डिग्री इसी तरह के क्वेश्चन पूछती है ना यूपीएससी कि इस लाइन से कितना दूर है, इनको अरेंज करो increasing decreasing north to south east to west order में ना। तो इसी तरह हमको भी इसी तरीके से मैप की स्टडी करनी है। तो ज़ीरो डिग्री में कौन कौन से आ जाएंगे प्राइम मेरिडियन में? Norwegian, North Sea, English Channel and and Mediterranean Sea. ध्यान रखना बे ऑफ बिस्के नहीं आ रहा है, ये फ्रांस से निकल रही है लाइन, बे ऑफ बिस्के को क्रॉस नहीं कर रही है ये, राइट। तो ये तो एक बात हो गई। दूसरी बात हो गई कि हमारा आर्कटिक सर्कल जो है वो सिर्फ नॉर्वेजियन सी और वाइट सी से निकल रहा है, बाकी किसी सी से ये नहीं निकल रहा है। ओके, पॉइंट नंबर टू हो गया। अभी देखो कि कौन कौन सी सी का लोकेशन कहाँ पे है। आपको ऐसे भी पूछा जा सकता है, आपको चार सी का नाम दे देंगे कि इनको आप नॉर्थ टू साउथ या ईस्ट टू वेस्ट अरेंज करो, तो हमको इनका रिलेटिव लोकेशन ध्यान रखना है कि कहाँ कहाँ पे लोकेटेड है। सो स्टार्ट होती है सबसे पहले हमारा यहाँ पे है बे ऑफ बिस्के। ये बे ऑफ बिस्के जो है अटलांटिक ओशन का ही एक एक्सटेंडेड पार्ट है जो यूरोप के अंदर एंटर हुआ है, ठीक है। यहाँ पे है हमारा, अच्छा ऐसे ही चलते हैं हम, ठीक है। बे ऑफ बिस्के आ गया, बे ऑफ बिस्के के बाद यहाँ पे है हमारा इंग्लिश चैनल, इंग्लिश चैनल के बाद हमारा Norwegian Sea, North Sea, Baltic Sea, Baltic Sea और यहाँ पे आ जाएगा हमारा मेडिटरेनियन सी। यहाँ पे है हमारा वाइट सी और यहाँ पे है हमारा कारा सी और ये हमारा Barents Sea, right. I think हम लोग इसको नॉर्थ से साउथ देखते हैं, राइट। नॉर्थ से साउथ में सबसे ऊपर कौन सा है? बेरेंट। उसके बाद दोनों ले लो, ऑलमोस्ट सेम ही है, नॉर्वेजियन और वाइट सी ऑलमोस्ट सेम ही लोकेशन पे है। उसके बाद आ जाएगा हमारा नॉर्थ सी, नॉर्थ सी के बाद बाल्टिक, बाल्टिक के बाद इंग्लिश चैनल, इंग्लिश चैनल के बाद Bay of Biscay, Bay of Biscay के साथ ही यहाँ पे आपको सी ऑफ अजोव भी दिख जाएगा और इसी के ऑलमोस्ट पैरेलल में आपको ब्लैक सी और कैस्पियन सी भी दिख जाएगा और उसके बाद है हमारा मेडिटरेनियन सी। तो आपको इसी तरीके से रेफरेंसिव लोकेशंस याद रखनी है कि कौन किसके कितना आगे पीछे ऊपर नीचे है। ओके, तो आ, ये यूरोप का पूरा मैप है। आपको सारी कंट्रीज़ तो देखो याद होना, आप यूरोपियन हो तो I think it would be easier. बाकी अगर नहीं याद हो रही है तो एटलीस्ट कौन कौन सी लैंडलॉक्ड कंट्रीज़ हैं और इनकी क्या प्राइम लोकेशंस हैं, कौन सी कंट्री आ, हमारी ईस्टर्न यूरोप बनाती है, वेस्टर्न यूरोप, नदर्न या सदर्न यूरोप बनाती है। एटलीस्ट स्लाइट आइडिया होगा ना तो आप आंसर को सॉल्व कर लोगे। साथ ही में अगर आपको ये पता होगा कि ये कंट्रीज़ यहाँ पे लैंडलॉक्ड है, इसका मतलब है ये किसी भी सी या ओपन बॉडी के, ओपन वाटर बॉडी के अंदर ओपन नहीं हो रही है, तो आप उसको इजीली एलिमिनेट कर सकते हो। जैसे कौन कौन सी लैंडलॉक्ड कंट्री है, इसका स्क्रीनशॉट ले लो। ये ऐसी इन्फॉर्मेशन से ही हमको एलिमिनेशन में हेल्प मिलती है। Luxembourg, Liechtenstein, Switzerland, Austria, Check Republic, Belarus, Moldova, Slovakia, Hungary, Serbia, Kosovo, Macedonia, San Mar San Marino and Vatican City and Andorra. Andorra जो है बिल्कुल यहाँ पे छोटा सा सिटी है फ्रांस और स्पेन के बीच में। तो ये सारी लोकेशंस याद रख लो। लोकेशन मतलब मैं नहीं बोल रही कि इन सबको आप याद रखो, पर तीन चार बार पढ़ोगे ना तो आपको ये ऑटोमेटिकली याद हो जाएगी कि यार ये वाली लैंडलॉक्ड कंट्री है, ये कहीं खुलती नहीं है, तो किसी ओपन सी में ओपन नहीं होती है, तो आप उसको ऑटोमेटिकली एलिमिनेट कर दोगे। और बहुत बार एक ऑप्शन को एलिमिनेट करने पे आपका आंसर बहुत बार आ भी जाता है, बट वो आपको हंड्रेड परसेंट श्योर होना चाहिए, ठीक है। तो ये कंट्रीज़ हैं। अच्छा, अभी जब हम सी की बात कर रहे हैं तो एक बार पूरा देख लें कहाँ कहाँ पे सी है। हमने यहाँ से बात करी थी Barents Sea, Kara Sea, White Sea, Baltic Sea, North Sea, Norwegian Sea, यहाँ था हमारा Mediterranean Sea, Black Sea, Caspian Sea, यहाँ पे अराल सी है। नाउ कैस्पियन और अराल सी जो है ये जनरली हमारी लेक्स हैं, लेकिन इनकी साइज़ की वजह से इनको नाम दे दिया गया है। अराल सी जो है वो ड्राई होता जा रहा है, इस पे अराल सी पे क्वेश्चन आ भी चुका है। इसके अलावा अभी देखो सिर्फ नदर्न एरिया में देखो आर्कटिक ओशन में कौन कौन सी सीज ओपन होते हैं। Chukchi Sea, Bering Sea, Beaufort Sea, Greenland Sea, Barents, Kara, White Sea, Laptev Sea, East Serbia Sea, ठीक है, इनको याद कर लो। आ जाओ नीचे। उसके बाद देखो कि ये हमारा जो इस वाला पर्टिकुलर एरिया है आर्कटिक सर्कल और इक्वेटर के बीच वाला एरिया, इसमें कौन कौन सा आ रहा है हमारा। लेब्राडोर सी का लोकेशन कहाँ है, ये रहा है, आपको पता होगा लेब्राडोर करंट आती है हमारी कोल्ड ओशन करंट है ना, और यहाँ से हमारी नॉर्थ अटलांटिक ड्रिफ्ट जाती है, तो वो हमारी वार्म है। तो ये वाला बढ़िया फिशिंग का एरिया भी है। कौन सा एरिया है ये, गल्फ ऑफ सेंट लॉरेंस के पास में। गल्फ ऑफ सेंट लॉरेंस अच्छा फिशिंग का एरिया है। कहाँ पे लोकेटेड है ये हमारा, नदर्न नॉर्थ अमेरिका में लोकेटेड है। यहाँ पे हमारा सरगासो सी है। सरगासो सी में एक सरगासो टाइप की वीड पाई जाती है और ये बिल्कुल स्टैटिक है एकदम, इसमें ज़्यादा सर, ये गायरो सर्कुलेशन के बीच में आ जाता है तो इतना सर्कुलेट नहीं होता है। यहाँ पे हमारा गल्फ ऑफ मैक्सिको हो गया, ये हमारा करेबियन सी हो गया। यूरोप के अंदर चलेंगे तो ये हमने देख लिया बाल्टिक, नॉर्थ, नॉर्वेजियन बे, इसके एड्रियाटिक सी है, ये मेडिटेरेनियन, जब यहाँ इटली के सेंटर में यहाँ पे देखो ये है Adriatic Sea, this is Adriatic Sea, right. उसके बाद हमारा ब्लैक सी, तो ये जो है ये आ, हमारा ये है सी ऑफ अजोव, ये ब्लैक सी है। यहाँ पे दो स्ट्रेट्स है हमारी, उनके साथ में ये यहाँ पे इस मेडिटेरेनियन सी वाटर बॉडी के अंदर ओपन होता है। अभी देखेंगे उसको, मेडिटेरेनियन सी वाले पूरे एरिया को एक्सप्लेन करके देखेंगे। इसके बाद हमारा आ जाता है यहाँ पे डेड सी, छोटा सा है यहाँ पे हमारा इसराइल के पास में, इसराइल जॉर्डन का बॉर्डर मिलता है यहाँ पे। ये है हमारा रेड सी और इसी से यहाँ से सुएज कनाल मिल रही है जहाँ पे अभी इतना शिपमेंट अटक गया था। उसके बाद में यहाँ पे आ, जा, आ जाते हैं हम एशिया की तरफ में। एशिया की तरफ में हमारा पर्शियन गल्फ है पहले यहाँ पे, फिर है गल्फ ऑफ ओमान, नीचे की तरफ है गल्फ ऑफ एडन। देखो गल्फ ऑफ ओमान और गल्फ ऑफ एडन में ना कभी कभी कन्फ्यूजन सा रहता है, बट हमेशा ध्यान रखना कि गल्फ ऑफ ओमान ऊपर की तरफ है क्योंकि ये ओमान यमन वाली कंट्री से मैच करता है। यमन यहाँ पे है, ये ओमान है, तो यमन के साथ गल्फ ऑफ एडन है, ओमान के साथ गल्फ ऑफ ओमान है और पर्शियन गल्फ ऊपर है, राइट। सो ये है हमारा दो। उसके बाद नीचे चलें तो हमारा अंडमान सी, ये हमारा अरेबियन सी हो गया, बे ऑफ बंगाल हो गया, अंडमान सी हो गया, ये तो आपको पता ही होगा। ओके, उसके बाद चलते हैं हम ईस्टर्न एशिया के अंदर। ईस्टर्न एशिया में आप नीचे से चलें या चलो हम एक काम करते हैं, हम north to north to south चलते हैं ना। बेरिंग सी हो गया हमारा, सी ऑफ ओखोत्स्क हो गया, सी ऑफ ओखोत्स्क रशिया और यू रशिया और जापान के बीच में है। Then we have the sea of Japan also जो चाइना के बॉर्डर के साथ इसको मैच होता है। Then we have the yellow sea here, यही येलो सी जो है यहाँ पे जो रिवर है येलो रिवर, उसका जो सेडिमेंटेशन है वो येलोइश है because of the area it is coming from, तो उसकी वजह से ये येलोइश टिंट देता है, इसलिए इसे येलो सी बोलते हैं। Then we have the East China Sea, यहाँ पे साउथ चाइना सी और फिलीपीन सी जो ऑलमोस्ट एक दूसरे के पैरेलल हैं। Then we have these South East Asian sea small small, तो यहाँ पे देखो सेलेबस सी है हमारा, फ्लोरस सी है, जावा सी है बिल्कुल फ्लोरस सी के पास में। यहाँ पे हमारे ये हैं सारे ऑस्ट्रेलिया से जुड़े हुए, तिमोर सी, आराफुर सी और कोरल सी, और सबसे नीचे हमारा तस्मान सी और सबसे नीचे हमारा यह है स्कोटिया सी। तो एटलीस्ट सबसे देख लो सबसे लास्ट कौन है, सबसे स्टार्टिंग का कौन है, और बाकी थोड़ा सा दो तीन बार इसको देखोगे ना तो इनके लोकेशंस आपको याद हो जाएंगे। It is not that tough, but वो ये कि जब भी चाय पी रहे हो, कुछ कर रहे हो, मैप के सामने खड़े हो जाओ और मैप में इस तरीके से लोकेशंस देखते रहो। तो बात करते हैं मेडिटेरेनियन सी की। पहला तो है कि मेडिटेरेनियन सी से कौन कौन सी कंट्रीज़ यहाँ से लगती हैं। तो स्टार्टिंग फ्रॉम दी ग्रीस, फिर यहाँ पे हमारी हो जाएगी अल्बानिया, मोंटेग्रो, यहाँ पे बोस्निया, क्रोशिया, स्लोवेनिया। देखो चेक जो था वो लैंडलॉक्ड था, इटली, मोनाको, यहाँ पे छोटी सी कंट्री है मोनाको जो लिगुरियन सी के अंदर खुलती है। Then France, then we have Spain, और फिर नीचे अफ्रीका की तरफ Morocco, Algeria, Tunisia, Libya, Egypt, Egypt तो होगा ही। Then in the our Asia part we have Israel, Lebanon, Cyprus, Cyprus एक छोटा सा आइलैंड है यहाँ पे, सीरिया, टर्की। ये सारी कंट्रीज़ हैं जो हमारी मेडिटरेनियन सी के अंदर ओपन होती हैं। दो तीन बार पढ़ोगे या अगर कोई ट्रिक भी आपको याद है तो ट्रिक आप मुझे भी बता दो, कमेंट सेक्शन में लिख दो, बट मैं इसको जनरली तीन चार बार पढ़ के ही ऐसे ही याद रखती हूँ, है ना। तो बाकी एक हमारा है बॉस्फोरस स्ट्रेट जो ब्लैक सी और मेडिटरेनियन सी, या फिर पर्टिकुलरली हम बोलेंगे कि sea of Marmara, sea of Marmara जो है ये टर्की के दो पोर्शन में है। देखो टर्की आधा यूरोप में है और आधा एशिया के अंदर है। तो ये जो बॉस्फोरस स्ट्रेट है या मान लो कि जो सी ऑफ मरमारा है ये टर्की को Asian Turkey and European Turkey के बीच में के बीच में आता है। तो लोकेशन ध्यान रखना है हमको, बॉस्फोरस स्ट्रेट कहाँ पे है हमारा, यहाँ पे। किन दो वाटर बॉडीज़ को कनेक्ट करता है, ब्लैक सी को सी ऑफ मरमारा से। उसके बाद सी ऑफ मरमारा जो है एजियन सी से या फिर मान लो कि बड़े तरीके से मेडिटेरेनियन सी से कनेक्टेड है डार्डलिन्स स्ट्रेट से। तो यहाँ से अगर मान लो रशिया से कोई शिपमेंट आना है तो वो ब्लैक सी से आएगा, बोस्फोरस स्ट्रेट को क्रॉस करेगा, सी ऑफ मरमारा में आएगा, डार्डेलियन स्ट्रेट से आएगा और उसके बाद एजियन सी से सी ऑफ कैरेट से होता हुआ, मेडिटेरेनियन सी से होता हुआ, सुएज कनाल से होता हुआ, रेड सी से होता हुआ, गल्फ ऑफ एडन से होता हुआ इंडिया तक पहुंचेगा। तो ये इतनी सारी वाटर बॉडीज़ को ये क्रॉस करेगा। नाउ इनमें कंफ्यूज नहीं होना है बिल्कुल भी। बॉस्फोरस ब्लैक सी के पास है, B for Bosphorus, B for Black Sea, जैसे भी आप याद रखो। और ये डार्डलिन जो है ये मरमारा और एजियन सी को कनेक्ट करती है, राइट। अभी एक बार बात कर लेते हैं कि मेडिटेरेनियन सी के अंदर छोटी छोटी वाटर बॉडीज़ हैं, मतलब ये एक्सटेंडेड ही है, ये ऐसे इनको नाम दिया गया अलग अलग। तो कौन सी, एक तो बिल्कुल स्ट्रेट ऑफ गिब्राल्टर है। स्ट्रेट ऑफ गिब्राल्टर जो है ये मेडिटेरेनियन सी और अटलांटिक ओशियन को मिलाता है और ये यहाँ पे लोकेटेड है बिल्कुल स्पेन और मोरक्को के बीच में। उसके बाद ये हो गया हमारा, यहाँ पे एक छोटा सा वाटर बॉडी है Alboran, Alboran water body, Alboran sea. उसके बाद है हमारा Balearic Sea, Ligurian Sea, Tyrrhenian Sea, Adriatic Sea जो बिल्कुल इटली के यहाँ पे अंदर की तरफ है, Ionian Sea, Aegean Sea and Sea of Crete. तो ये हमारी इंपॉर्टेंट वाटर बॉडीज़ हैं। Now again the question is कि कैसे याद रखनी है, तीन चार बार पढ़ोगे दिमाग में एकदम फिट हो जाएगी। इसको अपने मोबाइल में आप कहीं पे भी देख रहे हो स्क्रीनशॉट ले लो, फोटो ले लो, जब भी फ्री रहो एक दो तीन बार इसको रिवाइज कर लो, आपको ये आराम से याद हो जाएगा। ओके, अगला है BBIN agreement. Bangladesh, Bhutan, India और नेपाल ने एक मोटर व्हीकल एग्रीमेंट करा है। तो ये इन्होंने एग्रीमेंट जो है जून 2015 में साइन करा था ताकि पैसेंजर्स का रेगुलेशन हो सके, पर्सनल एंड जो कार्गो व्हीकल ट्रैफिक आते हैं इन चार कंट्रीज़ के बीच में उनको रेगुलेट कर सके।
राइट। तो ये प्रपोज्ड लोकेशन है कि ये यहाँ पे हमारी सिलु-, सिलीगुड़ी से होता हुआ ढाका पे आएगा और यहाँ से ये गुवाहाटी शिलोंग से होता हुआ सिलहट से फिर ढाका पे मिलेगा और यहाँ पे बेनापोल से होता हुआ कोलकाता में मिलेगा और यहाँ से एक पोर्शन इसका अगरतला से होता हुआ चित्तगोंग पोर्ट तक जाएगा। तो ये पूरा हमारा, और ये भूटान पे भी मिलेगा पुंछलोंग से। तो ये हमारा पूरा बी बी आई एन है जिसमें भूटान, बांग्लादेश, नेपाल, अ, का पूरा कनेक्टिविटी हम यहाँ पे कनेक्ट कर रहे हैं। तो ये इसमें ज़्यादा नहीं है, छोटा सा है, बस, अ, सिंपली आपको ध्यान रखना है कि लोकेशंस कहाँ पे है, right. Okay, coming to our tiger reserves, Pakke या फिर पक्के टाइगर रिजर्व न्यूज़ में था क्योंकि अरुणाचल प्रदेश गवर्नमेंट ने, तो पहली बात ये इधर ही सॉल्व हो गई कि ये किधर है, ये है अरुणाचल प्रदेश में। तो यहाँ पे इन्होंने एक ईस्ट वेस्ट इंडस्ट्रियल कॉरिडोर निकालने का फैसला किया है जो, अ, it will stretch through the core area of Pakke and Pakke tiger reserve. तो इधर ही यही प्रॉब्लमेटिक है, मतलब इधर अभी एनवायरमेंटलिस्ट की तरफ से भी हमको काफ़ी सारा मटेरियल पढ़ने को मिलेगा कि ये किस तरीके से सही नहीं है। बट हमारा मेन टॉपिक है कि हम पढ़ें टाइगर रिजर्व्स के बारे में। पक्खे या पखुई ऑलरेडी क्वेश्चन आ चुका है। ये जो है भारेली या कामंग रिवर जो है ये दोनों ब्रह्मपुत्रा की ट्रिब्यूटरीज हैं, इस पे भी क्वेश्चन आ चुका है। कामंग रिवर भी पूछी जा चुकी है, लेकिन कामंग रिवर को बारेली रिवर भी बोलते हैं, ये कंफ्यूज करके पूछा जा सकता है। जैसे इस बार पखुई पूछा था, पक्के सबने पढ़ा था, पखुई किसी ने नहीं पढ़ा था, तो बहुत सारे लोग कंफ्यूज हो गए थे कि पखुई टाइगर रिजर्व कौन सा नया आ गया, कहाँ है। तो हमको उसके अल्टरनेट नेम्स भी याद रखने हैं। और ये पक्के रिवर ईस्ट में, बारेली या कामेंगी इसके वेस्ट या नॉर्थ में इसको बाउंड करती है। ये semi evergreen, evergreen forest, eastern Himalayan broad leaf forest type का फॉरेस्ट है, क्योंकि ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि इस टाइप का फॉरेस्ट कहाँ पे है। अच्छा, टुंड्रा टाइप का फॉरेस्ट कौन से टाइगर रिजर्व में मिलेगा, कौन से नेशनल पार्क बायोस्फीयर रिजर्व में मिलेगा। तो जब हम ये पढ़ें तो, तो एक एक करके हम सारे टाइगर रिजर्व्स को फटाफट फटाफट से देख लेते हैं। I hope कि आप इसका PDF देख लोगे और इस वीडियो को एक बार वापस भी देख लोगे ताकि सारे टाइगर रिजर्व्स आपको एकदम क्लियर हो जाएंगे। Now looking at the locations, देखो यहाँ पे आप इसको, अ, एक बार वेस्ट टू ईस्ट की लोकेशन में देखना। बक्सा जो है हमारा वेस्ट बंगाल के अंदर है, मानस, नामेरी, नामदा हमारा अरुणाचल, पक्के हमारा अरुणाचल, काजीरंगा, मानस और, अ, नामेरी जो है ये तीनों हमारे आसाम के अंदर हैं, राइट। सबसे इसमें देखो लोकेशन वाइज बक्सा सबसे पहले, then we have the Manas, Nameri, Pakke, Kaziranga and Namdapha. Namdapha जो है ये हमारा ईस्टर्न मोस्ट टाइगर रिजर्व है। बहुत ही क्विकली इस पूरे टा-, टाइगर, सारे टाइगर रिजर्व्स को हम वन बाय वन देखेंगे कि कौन से स्टेट में कौन सा है, state by state. Starting from the Uttarakhand, Uttarakhand के अंदर दो टाइगर रिजर्व है, कॉर्बेट और राजाजी।
ये रा, राजा जी का लोकेशन यहाँ पे थोड़ा अपर में है एंड यहाँ पे जिम कॉर्बेट है। जिम कॉर्बेट हमारा one of the first tiger reserves के अंदर था। राजस्थान के अंदर तीन है, Sariska, Ranthambore and Mukundra. Now looking at the location from north to south, Sariska पहले, Ranthambore and then we have the Mukundra. Mukundra जो है वो मध्य प्रदेश के बिल्कुल बॉर्डर के साथ है, right. Okay, coming next to Maharashtra. Maharashtra में पांच है, टिपेश्वर, मेलघाट, सह्याद्री, नवेगांव एंड बोर। बोर जो है ये हमारा area wise smallest tiger reserve है। Navegaon, Nagzira, Sahyadri, Melghat and Tipeshwar. Looking at the location, ये रहा हमारा टिपेश्वर, बोर, ये रहा हमारा ताडोबा अंधेरी टाइगर रिजर्व यहाँ पे, ये रहा हमारा ध्यान गंगा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी यहाँ पे, और ये बोर, ये हमारा टिपेश्वर हो गया, ठीक है। Coming to the tiger reserves of West Bengal, दो है हमारे पास, एक तो बक्सा टाइगर रिजर्व है, अभी अभी हमने देखा यहाँ पे गैंजेटिक प्लेन पे था ऊपर की तरफ। एक है सुंदरवन टाइगर रिजर्व। सुंदरवन जो है ये नेशनल पार्क भी है, बायोस्फीयर रिजर्व भी है, टाइगर रिजर्व भी है, रामसर साइट भी है और यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट भी है। तो मतलब देख सकते हो कि इतना ज़्यादा प्रोटेक्टेड एरिया है ये। तो यहाँ पे लोकेशन देखो, ये रहा बक्सा बिल्कुल ऊपर है यहाँ पे, और ये गैंजेटिक प्लेन के अंदर, और ये है हमारा सुंदरवन यहाँ पे लोकेटेड है। ये जो है हमारी ट्रॉपिक ऑफ कैंसर की लाइन है। ट्रॉपिक ऑफ कैंसर की लाइन से ये ज़्यादा दूर नहीं है, बट इंपॉर्टेंट चीज़ क्या ध्यान रखनी है कि इस ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, ये ट्रॉपिक ऑफ कैंसर कहाँ कहाँ से निकल रही है, जिनमें से हमारे टाइगर रिजर्व्स भी आते हैं, उसके बारे में सबसे एंड में बात करेंगे। बट अभी आप लोकेशन भी देखते जाना कि इनका लोकेशन भी किस तरफ है। Coming to the tiger reserves of Orissa, Orissa में दो इंपॉर्टेंट है, सिमलीपाल एंड सतकोशिया। अभी जहाँ पे फॉरेस्ट फायर के बहुत केसेस हो गए थे। सिमलीपाल को सिमलीपाल इसलिए बोलते हैं क्योंकि यहाँ पे एक रेड सिल्क या सेमुल का एक कॉटन ट्री है और ये सेमुल से ही इसका नाम सिमलीपाल बना है। सतकोशिया टाइगर रिजर्व जो है यहाँ से महानदी पास होती है। यहाँ पे ये महानदी एलिफेंट रिजर्व भी है जो बाकी दो बायोजियोग्राफिकल एरियाज डेक्कन पेनिनसुला और ईस्टर्न घाट के बीच में इनके मीटिंग पॉइंट पे यहाँ पे बनता है। यह है हमारा Satkosia. Looking at the location, ये रहा हमारा सतकोशिया यहाँ पे और ये, ये रहा हमारा सिमलीपाल, ठीक है। सिमलीपाल वेस्ट बंगाल के पास में है, यहाँ पे इस तरफ बॉर्डर, ये कोस्टल एरिया के बहुत पास में। सतकोशिया ये रहा हमारा भुवनेश्वर के ऑलमोस्ट थोड़ा सा ऊपर और कोस्टल एरिया से थोड़ा सा दूर है। चिलिका लेक से भी ऊपर है सतकोशिया। चिलिका लेक यहाँ पे नीचे की तरफ फॉल होती है पुरी के पास में। यहाँ पे महानदी रिवर की एक ही डिस्ट्रीब्यूटरी है दया रिवर, दया रिवर के ही बैंक पे बनी हुई है हमारी पुरी। और उसके बाद में हमारा Chilika lake. Coming to the tiger reserves of UP, UP में तीन है, पीलीभीत, दुधवा और अमर अमनगढ़, अमनगढ़ सॉरी अमनगढ़। तो दुधवा नेशनल पार्क जो है ये तराई बेल्ट के अंदर आता है। यहाँ पे पूरा का पूरा मार्शी ग्रासलैंड है, यहाँ पे ध्यान रखना कि किस तरह का यहाँ पे एंड, क्लाइमेट है। तो दुधवा नेशनल पार्क के अंदर तीन चीज़ें हैं, तीनों बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बहुत। Dudhwa national park, Kishanpur wildlife sanctuary और कतरनी घाट वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, इन तीनों को मिलके दुधवा नेशनल पार्क बनता है, जहाँ पे हमारे टाइगर रिजर्व भी है, पीलीभीत और Amangarh. Looking at the location, Pilibhit Amangarh जो है, अमनगढ़ बिल्कुल कॉर्ब-, जिम कॉर्बेट के पास में है, यहाँ पे उत्तराखंड के बॉर्डर के पास में। पीलीभीत और दुधवा जो है ये तराई रीजन के अंदर आते हैं। तो ये हो गया हमारा लोकेशन। अच्छा, इसमें आप देखो कि सबसे ध्यान रखना अमनगढ़ ऊपर है, पीलीभीत एंड दुधवा यहाँ पे है, राइट। बिहार के अंदर एक ही है हमारा वाल्मीकि, जो बिल्कुल नेपाल के साथ बॉर्डर के साथ है, वाल्मीकि यहाँ पे। Okay, coming to the six tiger reserves of Madhya of Madhya Pradesh. पहला है कान्हा। कान्हा ऐसा पहला टाइगर रिजर्व है जहाँ पे एक ऑफिशियल मस्कट जिसे भूर सिंह, जब भूर सिंह द बारह सिंगा करके इंट्रोड्यूस करा गया था। पेंच टाइगर रिजर्व, पेंच हमारे इंडिया में सबसे ज़्यादा टाइगर्स आपको यहाँ पे मिलेंगे एरिया वाइज, और ये सतपुरा रेंज के अंदर फॉल होता है। Coming to the next Bandhavgarh. Bandhavgarh में हाईएस्ट डेंसिटी है। अभी हाईएस्ट नंबर और हाईएस्ट डेंसिटी में कंफ्यूज नहीं होना है। हाईएस्ट नंबर का मतलब क्या हुआ कि यहाँ पे सौ टाइगर्स हैं मान लो। हाईएस्ट डेंसिटी का मतलब क्या हुआ कि छोटे एक एरिया में number of population, number of tiger सबसे ज़्यादा है। तो अगर आपको ज़्यादा टाइगर देखने के चांसेस किसी में होंगे तो वो बांधवगढ़ में होंगे। पेंच का एरिया बड़ा होगा, नंबर ज़्यादा होंगे, लेकिन बांधवगढ़ का एरिया छोटा होगा लेकिन टाइगर ज़्यादा होंगे, तो हायर डेंसिटी है। हमेशा ध्यान रखना पेंच में हाईएस्ट नंबर है, बांधवगढ़ में हाईएस्ट डेंसिटी है। Then we have Satpura tiger reserve, Sanjay Dubri tiger reserve and Panna tiger reserve. Panna tiger reserve काफ़ी टाइम से न्यूज़ में है, जब केन बेतवा रिवर इंटरलिंकिंग की बात करते हैं कि इसका एक एरिया सबमर्ज हो जाएगा। सतपुरा टाइगर रिजर्व सतपुरा रेंज में है, यहाँ पे पांडवा केव्स भी हैं, धूपगढ़ पीक है और बी फॉल भी हैं। Then we have the Sanjay Dubri national park. Sanjay Dubri national park जो है ये पहले जब देखो एमपी और छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़ के बॉर्डर पे है, यहाँ पे जब छत्तीसगढ़ अलग हुआ था तो इसी संजय दुबरी को छत्तीसगढ़ वाले पार्ट में गुरु घासीदास नेशनल पार्क नाम दे दिया था। तो संजय दुबरी के दो डिवीजन हो गए, छत्तीसगढ़ वाला बन गया गुरु घासीदास नेशनल पार्क जो छत्तीसगढ़ में है और एमपी वाला रह गया Sanjay Dubri national park. Okay, और ये नर्मदा वैली के अंदर फॉल होता है, तो इसका भी आप climate. Looking at the locations, ये सबसे पहले तो ध्यान रखो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर कौन कौन से से निकल रही है। बांधवगढ़ और संजय के ऑलमोस्ट, संजय दुबरी के ऑलमोस्ट सेंटर में से निकल रही है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर। उसके बाद कान्हा पेंच जो है, पेंच बिल्कुल महाराष्ट्र के बॉर्डर के साथ मिलता है। कभी-कभी पेंच को अब पोर्शन ऑफ महाराष्ट्र भी कंसिडर कर लेते हैं। पेंच जो है महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश में है।
ओके, पन्ना जो है ये ऊपर की तरफ है, यहाँ पे देख लो ज़्यादा डिस्टेंस है नहीं इसका ट्रॉपिक ऑफ कैंसर से। Satpura and Kanha almost parallel एक ही लाइन पे है यहाँ पे, पर सतपुरा पहले है, कान्हा इस तरफ छत्तीसगढ़ की साइड में है। देखो इसी तरीके से देखोगे ना तो क्वेश्चन सॉल्व करना बहुत ईजी हो जाएगा। Okay, so this is about this. Telangana की अगर बात करें तो तेलंगाना में दो हैं, कावल और अमराबाद। अमराबाद के अंदर एक माउस डियर भी इंट्रोड्यूस करा है यहाँ पे, ऐसा दिखता है छोटे सा फेस का माउस टाइप का डियर है यहाँ पे। और ये largest reservoir tiger reserve in the country है। पहले अमराबाद जो है ये नागार्जुन सागर श्रीशैलम का पार्ट था आंध्र प्रदेश का, लेकिन जब दोनों का बाइफर्केशन हो गया तो तेलंगाना वाले पार्ट को अमराबाद टाइगर रिजर्व दे दिया और नागार्जुन सागर जो है वो भी आंध्रा के अंदर है। और है कावल टाइगर रिजर्व। कावल जो है ये गोदावरी और कादम रिवर के कैचमेंट के अंदर आता है, इसको ध्यान रख लेना। This is an very important information. Looking at the locations, ये रहा अमराबाद और नागार्जुन सागर सेलम बिल्कुल बॉर्डर पे तेलंगाना एंड आंध्र प्रदेश के, और कावल जो है ये बिल्कुल ऊपर की तरफ है, यहाँ पे आप देख लो तेलंगाना के नदन नदन तेलंगाना के अंदर। तो लोकेशन इसमें आपको ज़्यादा कन्फ्यूजन होगा नहीं। Coming to the Andhra Pradesh, Andhra Pradesh में एक ही है नागार्जुन सागर श्रीशैलम, लार्जेस्ट है ये। स्मॉलेस्ट जो है वो बोर टाइगर रिजर्व है, मैंने आपको बताया था महाराष्ट्र के अंदर, और इसका जो लोकेशन है वो बिल्कुल तेलंगाना और इसके बॉर्डर के ऊपर है। Coming to the Assam, three very four very important tiger reserves, Kaziranga, Manas, Nameri और ओरांग। लोकेशन ध्यान रखना, मानस अगर हम वेस्ट टू ईस्ट जा रहे हैं तो मानस सबसे पहले आ रहा है, ओरांग आ रहा है उसके बाद में, फिर हमारा नामेरी आ रहा है, and then we have the Kaziranga. तो ये चारों लोकेशन है हमारी, मानस बिल्कुल इसमें ईस्ट वेस्टर्न में है और ये चारों बहुत इंपॉर्टेंट है, काजीरंगा, मानस, नामेरी, ओरांग कहाँ पे है? आसाम के अंदर। मिजोरम के अंदर एक ही है दम्पा, जहाँ से ट्रॉपिक ऑफ कैंसर जो है वो बिल्कुल स्ट्रेट फॉरवर्ड सीधा निकलती है, क्रॉस करके जाती है। इसमें से very very important location Dampa tiger reserve की। मिजोरम के अंदर, अरुणाचल प्रदेश के अंदर तीन है, नामदपा जो हमारा ईस्टर्न मोस्ट टाइगर रिजर्व है, बिल्कुल ईस्टर्न में है, पक्के जो आसाम के साथ बॉर्डर के साथ है यहाँ पे पक्के पक हुई, और है कामलंग, कामलंग यहाँ पे लोकेटेड है हमारा नामदपा के जस्ट ऊपर। तो ये तीन इंपॉर्टेंट टाइगर रिजर्व है अरुणाचल प्रदेश के। बिहार के अंदर एक है वाल्मीकि, हमने देखा था बिल्कुल नेपाल के बॉर्डर के साथ मिल रहा है। छत्तीसगढ़ के अंदर तीन है, छत्तीसगढ़ के अंदर ये रहा देखो इंद्रावती, उदांती सीतांदी एंड अचना अचनकमार अमरकंटक वाला पोर्शन हमारा, ये तीन हमारे यहाँ पे, यहाँ पे पोर्शन है वो समवेयर here. तो ये तीन छत्तीसगढ़ के हैं, इंद्रावती, उदांती एंड अचना कमार। झारखंड के अंदर सिर्फ एक है पलमाऊ का, ध्यान रखना इसको, झारखंड में सिर्फ और सिर्फ एक है पलमाऊ का, जैसे बिहार के अंदर एक है। कर्नाटका के अंदर वेरी इंपॉर्टेंट लोकेशन, कर्नाटका में हम बहुत कंफ्यूज हो जाते हैं, Bandipur tiger reserve, Kali tiger reserve, Nagarhole, Bhadra, Anshi Dandeli and Biligiri Rangaswamy temple वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, ये भी टाइगर रिजर्व के अंदर, मतलब वाइल्ड लाइफ सेंचुरी मैंने अलग से दे दिया यहाँ पे। तो ये लोकेशंस हैं हमारे यहाँ पे। देखो कर्नाटका ये रहा, कर्नाटका में दो तो आपको ध्यान रख जाएगा, काली जो है गोवा के बिल्कुल पास में है और भद्रा जो है वो बिल्कुल यहाँ पे आंध्र प्रदेश के पास में है। बाकी बचे चार, नागरहोल आंध्र प्रदेश और केरला के बिल्कुल बॉर्डर पे है यहाँ पे, और बाकी बचा हमारा Bandipur, Bandipur is also at the portion of the Nilgiri, इन दोनों के बॉर्डर पे है यहाँ पे, ठीक है। तो ये लोकेशंस हमको ध्यान रखनी है, ये छः ध्यान रखने हैं, Bandipur, Kali, Nagarhole, Bhadra, Anshi Dandeli and Biligiri Rangaswamy temple wild life sanctuary, ये भी कर्नाटका के अंदर है। Talking about the tiger reserves of the Tamil Nadu, very very important, Annamalai जो हमारी highest peak of Western Ghat भी है, यहाँ पे मुदुमलाई टाइगर रिजर्व है। मुदुमलाई जो है ये ट्राई जंक्शन कर्नाटका, केरला और तमिलनाडु के ट्राई जंक्शन पे है। ये क्वेश्चन आ चुका है प्रीलिम्स के अंदर, दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। ये मुदुमलाई जो है ये नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व का पार्ट है, along with Wayanad wild life sanctuary जो केरला की है, बांदीपुर नेशनल पार्क जो कर्नाटका का है, और Mukurthi national parks and Silent Valley. Now यही तो मैं बोल रही हूँ कि मुदुमलाई जो है कर्नाटका, केरला एंड तमिलनाडु में है, तो Wayanad, Bandipur, Mukurthi and Silent Valley ये सब मुदुमलाई टाइगर रिजर्व का एक पार्ट बनता है। और फिर हमारे पास है कालाकड मुदुनथुराई टाइगर रिजर्व, काला, काला, कालागंद मुदुनथुराई जो है ये dry deciduous dry thorn forest है, नेशनल का फर्स्ट टाइगर सेंचुरी है 1962 में, और ये popular as a river sanctuary भी इसको बोलते हैं। फिर हमारा सत्यामंगलम है, सत्यामंगलम जो है ये ईस्टर्न और वेस्टर्न घाट जहाँ पे कॉन्फ्लुएंस होते हैं वहाँ पे मिलता है। लुक एट द लोकेशन, यहाँ पे है मुकुर्ती नेशनल पार्क, सत्यामंगलम ये रहा, मुदुमलाई ये रहा, अन्नामलाई ये रहा, ठीक है। ये सारे के सारे तमिलनाडु के पोर्शन में आते हैं, लेकिन मुदुमलाई जो ऐसा है जहाँ जो अगर आपको ऑप्शन में कर्नाटका भी आ जाए या केरल भी आ जाए तो भी आप उसको कैंसिल नहीं करोगे, क्योंकि it is at the tri junction. Coming at to Kerala we have two, Parambikulam और पेरियार। पेरियार जो है पेरियार रिवर पे है यहाँ पे, एंड पराम्बिकुलम यहाँ पे हमारा अन्नामलाई के बिल्कुल पास में है। Two very very important. So ये इंपॉर्टेंट टाइगर रिजर्व्स थे यहाँ पे। मैं बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लूँगी, अभी ये बहुत लंबा भी हो गया हमारा वीडियो, बट uh, ये दो चीज़ें ध्यान रखो, एक तो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर से रिलेटिव रेफरेंस ऊपर नीचे क्या है, और खुद टाइगर रिजर्व्स का नॉर्थ टू साउथ या ईस्ट टू वेस्ट क्या रेफरेंस बनता है इनका। बिल्कुल याद करने की रटने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन इस मैप को बार बार देखोगे ना तो ऑटोमेटिकली दिमाग में याद रह जाएगा। जैसे आपको रणथंभौर और मुकुंदरा के बारे में अभी पता होगा कि रणथंभौर और मुकुंदरा इधर है, सरिस्का आपको पता होगा कि सरिस्का ऊपर रणथंभौर फिर मुकुंदरा है। तो बिल्कुल इसी तरीके से जैसे हमको बक्सा, मानस, ओरांग, नामदब्बा वाला भी याद हो गया है, तीन चार बार देखोगे याद हो जाएगा। स्पेशली सदन वाले जो है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट बनते हैं क्योंकि थोड़े कॉम्प्लिकेटेड हो जाते हैं। Now talk about the states which do not have the tiger reserves.
यहाँ पे देखो जैसे जम्मू कश्मीर, ये चीज़ें ना एलिमिनेशन में बहुत काम आती है। जैसे जम्मू कश्मीर, हिमाचल हो गया, पंजाब हो गया, हरियाणा हो गया, गुजरात हो गया, ये सारे वो स्टेट्स हैं जहाँ पे, और यहाँ पे भी देखो जैसे नागालैंड हो गया, मणिपुर हो गया, त्रिपुरा हो गया, मेघालय हो गया, सिक्किम हो गया, इन स्टेट्स के अंदर टाइगर रिजर्व नहीं है। तो ऑलवेज रिमेंबर, जिनमें नहीं है आप में से कोई एक लिस्ट बना के कमेंट सेक्शन में भी डाल दो ताकि बाकी को भी हेल्प मिलती रहेगी। तो ये आपको ना एलिमिनेट करने में बहुत हेल्प करेगा। हमेशा वो क्या बोलते हैं हम उसको, रिवर्स इंजीनियरिंग करके भी पढ़ने की कोशिश करनी है हमको। तो ये थे हमारे इंपॉर्टेंट टाइगर रिजर्व्स। अभी हम इसको यहीं पे फिनिश करेंगे। अगले वाले में हम कुछ और इंपॉर्टेंट मैपिंग के लोकेशंस देखेंगे, बट हम करेंगे कि इसको पूरा कलेक्टिवली कर लें कि आपको मैपिंग कहीं और से देखने की ज़रूरत ना पड़े। सो दिस इज़ इट। जय हिंद।